नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आखिरकार कांग्रेस ने वही किया जिसकी उससे उम्मीद थी। एक और हिंदू विरोधी कदम, एक और सनातन विरोधी कदम। कांग्रेस ने एक बार फिर साबित किया कि वो राम के साथ नहीं रोम के साथ है। और इसके, इसका प्रमाण कांग्रेस बार-बार देती रही है और आज से नहीं, आज़ादी के पहले की बात छोड़ दें, उन्नीस सौ इक्यावन आज़ादी के बाद 1951 से जब सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ और उसका उद्घाटन होना था, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो उस समय देश के राष्ट्रपति थे, पहले राष्ट्रपति, वो जाना चाहते थे। नेहरू उसके घोर विरोध में थे। नेहरू ने पत्र लिखा, उनको रोकने की कोशिश की। नेहरू नहीं चाहते थे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उस कार्यक्रम में शामिल हों। वो इसके लिए के एम मुंशी से भी बहुत नाराज़ थे। नेहरू का सौभाग्य था केवल इतना कि उस समय तक सरदार पटेल जीवित नहीं थे, वरना नेहरू को शायद उस समय और ज़्यादा विरोध का और कड़े विरोध का सामना करना पड़ता, जो उनको सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने देश के प्रथम प्रधानमंत्री होने के बावजूद, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होने के बावजूद बहुत ही घटिया कदम उठाया। इसके बारे में मैं अपने एक वीडियो में बता चुका हूं कि किस तरह से जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वहां गए सोमनाथ और जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि ये जो है हिंदू रिवाइवलिज्म की कोशिश हो रही है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि ये हमारी संस्कृति की पुनर्स्थापना का कार्यक्रम है, इसमें मैं जरूर जाऊंगा, अपनी संस्कृति से कटकर नहीं रह सकता। और जब वहाँ, वहाँ वो गए और कार्यक्रम में शामिल हुए, वहाँ उनका भाषण हुआ। उस भाषण को जवाहरलाल नेहरू ने ये इंश्योर किया कि पीआईबी से उसकी रिलीज जारी ना हो, राष्ट्रपति का भाषण हो और पीआईबी उसका प्रेस नोट जारी ना करे, उनका पूरा भाषण जारी ना करे, ऐसा कभी होता नहीं है। ये पहली बार हुआ और जवाहरलाल नेहरू के ज़माने में हुआ। आज जो लोग आरोप लगाते हैं मोदी पर कि वो विपक्ष की आवाज़ दबाना चाहते हैं, यहाँ तो सत्ता पक्ष के देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति की आवाज़ दबाने की कोशिश हुई और उस, उस खबर को ज़्यादा प्रचारित प्रसारित न किया जाए, ये कोशिश की जवाहरलाल नेहरू की सरकार ने। जवाहरलाल नेहरू और उनके, उनकी कांग्रेस पार्टी सोमनाथ मंदिर के समय से ही हिंदुओं के विरोध में थी। हालांकि नेहरू हमेशा से जो है हिंदू विरोधी थे, वो अपने को कहते भी थे एक्सीडेंटल हिंदू, वो अपने को हिंदू उस तरह से मानते भी नहीं थे।
उनका उनका मानना था कि जो कुछ हिंदुत्व में है, हिंदू धर्म में है, वो सब कुछ दकियानूसी है, पुरातन पंथी है और ये ये प्रतिगामी है। ये इससे देश देश को और समाज को पीछे ले जाया जा सकता, आगे नहीं ले जाया जा सकता। अगर समाज को और देश को आगे ले जाना है तो पश्चिमी सभ्यता के अनुसार उसके रास्ते पर चलना पड़ेगा। ये सोच थी जवाहरलाल नेहरू की और आज भी वो सोच बदली नहीं है। एक और उदाहरण देता हूँ आज की कांग्रेस का। आपको मदर टेरेसा का नाम तो याद होगा। मदर टेरेसा जिन्होंने इस देश में सबसे बड़े पैमाने पर धर्मांतरण का कार्यक्रम चलाया। जनजातीय लोगों और दलितों को हिंदू से क्रिश्चियन बनाने का काम उन्होंने बड़े पैमाने पर किया और उनके इस काम को चर्च ने, वेटिकन ने समाज सेवा माना, समाज उत्थान का कार्यक्रम माना और उनको सेंटहुड दी गई। जब मदर टेरेसा को वेटिकन में पोप ने जब दिया, उस समय सोनिया गांधी जो कांग्रेस की उस समय अध्यक्ष थी, उन्होंने चिट्ठी लिखी पोप को और कहा कि पूरा भारत देश भारत देश के लोग इस बात से बहुत खुश हैं कि मदर टेरेसा को सेंटहुड मिल रही है। अब आप इससे इससे अंदाज़ा लगाइए कि इस पार्टी की सोच में क्या है, इसकी जड़ में क्या है। हिंदू धर्म का विरोध इस पार्टी का हमेशा से बड़ा एजेंडा रहा है। और आप आज़ादी के बाद जो कानून बने हैं उन सबको देख लीजिए, चाहे आप वक्फ एक्ट को देखिए, चाहे आप माइनॉरिटीज़ एक्ट को देखिए, या या फिर माइनॉरिटीज़ के लिए जो जो कुछ कहा गया है, किया गया, कानून बनाया गया, उसको देखिए, या फिर 1991 का प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट देखिए, जिसमें सिर्फ हिंदुओं को रोका गया। वो अपनी विरासत को क्लेम नहीं कर सकते, क्लेम करने के लिए अदालत भी नहीं जा सकते। अदालत का दरवाज़ा इस देश का कोई नागरिक नहीं खटखटा सकता। इसकी व्यवस्था केवल हिंदुओं के मामले में की गई और कानून बनाकर की गई, और वो काम कांग्रेस पार्टी की सरकार ने किया। उस समय पीवी नरसिम्हा राव देश के प्रधानमंत्री थे। आपको मालूम है 1991 का जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना, उसमें कहा गया कि अयोध्या को छोड़कर और किसी भी गिराए गए मंदिर पर कोई दावा नहीं हो सकता, अदालत में उस पर केस नहीं दायर कर सकते, और अदालत में ऐसा कोई अगर केस चल रहा है तो वो खत्म माना जाएगा, वो नहीं चलेगा। ये ये कांग्रेस पार्टी ने किया। कांग्रेस पार्टी इसके अलावा कई कई कदम उठा चुकी है। दंगों के मामले में उसने जो है एक विधेयक लाने की कोशिश की, बीजेपी के बड़े विरोध के बाद उसे रोका गया, संसद में पास नहीं होने पाया। कम्युनल वायलेंस बिल, जिसमें मेजॉरिटी कम्युनिटी, जहाँ भी हिंदू, जहाँ भी दंगा होगा, अगर हिंदू मेजॉरिटी में हैं तो उनको दोषी माना जाएगा पहले। अब आप इस माइंडसेट को समझिए। और ये वही कांग्रेस है जिसने supreme court में एफिडेविट दिया, उसकी सरकार ने, केंद्र में यूपीए की सरकार थी उस समय, और एफिडेविट देकर कहा कि राम काल्पनिक पात्र हैं, राम का कोई अस्तित्व नहीं है। और हर मुद्दे पर, हर मोर्चे पर ये पार्टी और इसकी सरकार राम मंदिर के निर्माण का विरोध करती रही है। ये कोई मामूली बात नहीं है कि हम 500 साल से ज़्यादा समय से अयोध्या में राम मंदिर बनाने के लिए ये संघर्ष कर रहे हैं, और ख़ास तौर से आज़ादी के बाद से। और उन्नीस सौ उनचास में जब मूर्तियां प्रकट हुईं तब जवाहरलाल नेहरू बहुत नाराज़ हो गए थे गोविंद वल्लभ पंत से, जो उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। वो आना चाहते थे फैज़ाबाद, उस समय अयोध्या का नामकरण नहीं हुआ था, फैज़ाबाद जिला था, वो आना चाहते थे। फैज़ाबाद के तत्कालीन डीएम ने गोविंद वल्लभ पंत से कहा कि प्रधानमंत्री को मना कर दीजिए, यहाँ ना आए, अगर वो आएंगे तो मुझे उन्हें गिरफ्तार करना पड़ेगा। और उसके बाद ताला खुलने से लेकर शिलान्यास और, और शाहबानों का मामला, जो भी जितने भी मामले आप देखिए, कांग्रेस किस तरह से लगातार राम मंदिर का विरोध करती रही है। दो उदाहरण और दूंगा। अभी-अभी इलाहाबाद हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज, जो राम जन्मभूमि के फैसले में हाईकोर्ट का, इलाहाबाद हाईकोर्ट का जो जजमेंट आया था उसमें शामिल थे, उन्होंने कहा ऊपर से उस समय बहुत प्रेशर था, ऊपर की शक्तियां बहुत दबाव डाल रही थी कि इस मामले पर फैसला ना आए, इसे टाल दिया जाए, इसे लटका कर रखा जाए। उस और दूसरा उदाहरण आपको याद होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे दीपक मिश्रा, वो इस मामले की सुनवाई, त्वरित सुनवाई करना चाहते थे, इसकी डेट लगाना चाहते थे, इसके लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का गठन करना चाहते थे। उनको रोकने की कोशिश की कांग्रेस पार्टी ने। जब लगा कि नहीं रोक पाएंगे तो उनके खिलाफ महाभियोग का, का प्रस्ताव लाने की कोशिश हुई, हस्ताक्षर अभियान चलाया गया। भारतीय जनता पार्टी ने हस्तक्षेप किया, उसके बाद जो है उसे रोका जा सका। वो महाभियोग का प्रस्ताव संसद में नहीं आया, लेकिन दीपक मिश्रा उससे डर गए और उन्होंने अयोध्या के मामले की सुनवाई के लिए बेंच का गठन नहीं किया, उस मामले को टाल दिया। उसके बाद जब रंजन गोगोई बने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, तब उन्होंने बेंच बनाई, टाइम बाउंड मैनर में इसकी सुनवाई की और फैसला सुनाया, और फैसला आम राय से आया। अभी-अभी जो अब तत्कालीन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने कहा कि हम सब ने मिलकर तय किया था कि हम सर्वसम्मति से इस मामले पर फैसला सुनाएंगे, और सर्वसम्मति से ही फैसला आया।
इस बेंच में शामिल एक जज ने अभी कहा कि हमको जब जब ये मामला आया हमारे सामने, जब ये ये इस उस बेंच में मुझे शामिल किया गया तो मुझे लगा कि ईश्वरीय कोई वरदान है या ईश्वरीय घटना हुई है, ईश्वर ने मुझे ये अवसर दिया है इतना बड़ा काम करने का। देश में क्या माहौल है, देश में लोगों की भावना क्या है, इस समय पूरा देश राममय है। दुनिया भर में चर्चा है अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की प्रतिमा के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम की। कांग्रेस पार्टी को निमंत्रण गया तीन लोगों को, सोनिया गांधी यूपीए के चेयरपर्सन हैं इस नाते, मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष हैं और राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी के नेता हैं और विपक्ष के नेता हैं, और अधीर रंजन चौधरी जो लोकसभा में कांग्रेस के नेता हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह को भी गया था, हालांकि वो मिले नहीं जो निमंत्रण देने आना चाहते थे स्वास्थ्य के कारणों से, लेकिन ये लोग उस निमंत्रण पर बैठे रहे और कल ये घोषणा की है कि कांग्रेस पार्टी की ओर से कोई इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होगा, क्योंकि ये कार्यक्रम बीजेपी और आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद का कार्यक्रम है। अब आप समझिए कि कांग्रेस पार्टी कह रही है कि भगवान राम विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस और बीजेपी के हैं। इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है भारत जैसे देश में, जिस देश की संस्कृति में राम बसे हैं, जिस देश की संस्कृति की पहचान राम है, उनके उनके कार्यक्रम में कांग्रेस पार्टी आने से भी मना करती है, शामिल होने से भी मना करती है, और कांग्रेस के ही पद चिन्हों पर चले अखिलेश यादव। अखिलेश यादव को निमंत्रण गया तो उन्होंने कहा जिसको मैं जानता नहीं उसका निमंत्रण स्वीकार नहीं करता। ये तो भगवान का काम है, ईश्वर का काम है, भारतीय संस्कृति के पुनरुत्थान का कार्यक्रम है, उस उसका यज्ञ हो रहा है, उसमें शामिल होने से इनकार करने का एक ही मतलब है कि आप सनातन धर्म के विरोधी हैं। आ, और कम से कम अगर अगर ये भी ना कहना चाहें तो इतना तो कहा ही जा सकता है कि आप सनातन धर्म के समर्थक तो कतई नहीं हैं। तो आप किसके समर्थक हैं? आप भगवान राम के विरोधी हैं। आपकी सरकार जो है कार सेवकों पर गोली चलवाती है और आपका एक वरिष्ठ नेता आज भी ये बयान दे रहा है कि शांति की स्थापना के लिए, सद्भाव की स्थापना के लिए और संविधान को बचाने के लिए कार सेवकों पर गोली चलवाई गई। मुलायम सिंह यादव अपने निधन से कुछ दिन पहले ये बयान दे चुके हैं कि अगर ऐसा मौका आए फिर हमारे पास अधिकार होगा तो फिर गोली चलवाएंगे। तो ये ये मानसिकता है विपक्षी दलों की इस देश की संस्कृति को लेकर, इस देश के बहुसंख्यक लोगों के धर्म को लेकर।
अयोध्या का कार्यक्रम किसी कांग्रेसी नेता, सब सपाई नेता या किसी और विपक्षी नेता के जाने या न जाने से रुकेगा नहीं। उनके इन बयानों से उस कार्यक्रम पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इस देश का बहुसंख्यक समाज पलक पावड़े बिछाए इंतजार कर रहा है कि अयोध्या में फिर से राम आने वाले हैं। तमाम तरह के गीत बन रहे हैं, गीत सुनाए जा रहे हैं, गीत viral हो रहे हैं, हमारे राम आने वाले हैं। और ये कांग्रेस पार्टी, देश की मुख्य विपक्षी पार्टी को, देश की सबसे पुरानी पार्टी को दिखाई नहीं देता। तो जो ए के एंटनी कमेटी ने बात कही थी 2014 के चुनाव के बाद कि कांग्रेस पार्टी की छवि एंटी हिंदू हो गई है, हिंदू विरोधी और मुस्लिम परस्त हो गई है, वो बिल्कुल सही साबित किया है कांग्रेस पार्टी ने। कांग्रेस पार्टी हमेशा ऐसे निर्णायक अवसरों पर दो नावों की सवारी करती रही है, हमेशा बीच नदी में गिरती रही है। एक बार उसने फिर यही काम किया है। उसने केवल राम भक्तों को निराश नहीं किया है, उसने अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को भी निराश किया है। कांग्रेस पार्टी के नेताओं, कार्यकर्ताओं में इस बात की घोर निराशा है कि कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व ने 22 जनवरी के कार्यक्रम में शामिल होने से मना कर दिया है। तो आप इस बात को समझ लीजिए, गांठ बांध लीजिए, लिख लीजिए, याद कर लीजिए कि कांग्रेस पार्टी हिंदू विरोधी पार्टी है। ये पार्टी राम के साथ नहीं, रोम के साथ है। फैसला अब देश के आम लोगों को करना है कि वो राम का जो साथ दे रहे हैं, राम को जो लेकर आ रहे हैं उनके साथ हैं या रोम का साथ देने वालों के साथ हैं। ये 2024 में अप्रैल मई में इस मुद्दे पर अपना फैसला सुनाने का वक्त आ रहा है। उस समय इस बात को ज़रूर याद रखिएगा कि कौन राम का हितैषी है और कौन राम का विरोधी है। गोस्वामी तुलसीदास जी की बात गांठ बांध लीजिए। जाके प्रिय न राम वैदेही, तजिए ताहि कोटि बैरीसम यद्यपि परम स्नेही। तो ये परम स्नेही हो तो भी, ये परम स्नेही का शब्द जो है शायद आज के संदर्भ में कांग्रेस के समर्थकों और उसके कार्यकर्ताओं के लिए है कि जो राम और वैदेही यानी राम और सीता का प्रिय नहीं है उसका त्याग कर देना चाहिए। इससे ज़्यादा कुछ मुझे नहीं लगता कहने की ज़रूरत है। फैसले की घड़ी आ रही है, आपको फैसला करना पड़ेगा कि ये देश राम से चलेगा या रोम से चलेगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।